पृट्वी और शर्लिंग के खेल में बुरी तरह फस चुकी है पृटा पृटा जिस गुंडे को पृट्वी के साथ उस घर में लेकर आई थी वो गुंडा तो निकला खुद पृट्वी और शर्लिंग का वफादार प्रीता ने ये सोचा था कि मार पिटाई के बाद तो गुंडा सब के सामने सच ही बोलेगा लेकिन वो ये भूल गई कि प्रित्वी भी शरलन का साथ ही है और इसलिए वो गुंडे को पहले से ही सिखा पढ़ा लाया था जहां एंट्री लेते ही गुंडे ने शरलन के बारे में बुरा भला कहा पूरे परिवार के सामने उसका नकाब उतार दिया वहीं जैसे वीवर खुश हुए वैसे ही लीजिये गुंडा पलट गया और उसने ये कह दिया कि ये सब कुछ करने को उससे शर्ष्टी और प्रिता ने कहा था ये सुनते ही लूथरा फामिली के होश ओड़ गए पूरी की पूरी फामिली हो गई प्रीता और उसके घरवालों के खिलाफ अब हम आपको ये बता देते हैं कि यहां पर खलका सट्विस्ट है प्रित्वी की दिमाग में भी एक पूरा का पूरा ड्रामा चल रह है रिशब समझ नहीं पा रहा है कोन गलत है कौन सही दिल कहता है कि प्रीता जी बिलकुल सही है लेकिन दिमाग शर्लेंड की बातों पर यकीन करवा देता है और फिर बीच बीच में शर्लिंट जो रिशब को पढ़ा रही है वही उसे सब कुछ समझ में आ रहा है ऐसे में रिशब हो चुका है प्रीटा के खिलाफ लेकिन रिशब की प्रीटा से ये नाराव के कितने दिन की है ये जानने के लिए इंतजार कीजिए झाल